नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। मैं आरपी सिंह आप सभी का बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे इस विशेष कार्यक्रम DHAMMA DEEP में, जिसमें हमने कल चर्चा की थी पंचशील के चतुर्थ शील की। अब इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करेंगे पंचशील के पंचम शील यानी मादक पदार्थों से विरत रहने की। इस विषय पर विस्तृत जानकारी देने के लिए हमारे समक्ष उपस्थित हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी। आपने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आप देश विदेश में अनेकों सम्मानों से अलंकृत होने के साथ साथ अनेक मंचों पर बुद्धिज़्म पर अपने विचार रख चुके हैं। तो अब हम स्वागत करते हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी का। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स।
भंते जी, जैसा कि आपको विदित है कि हमारे प्रोग्राम में प्रश्न आते हैं और अनेकों दर्शक हमारी ईमेल आईडी और व्हाट्सएप पे अपने प्रश्न पूछते हैं। आज का एक बहुत ही सामान्य प्रश्न है और वो आपके पास भी बार-बार आता होगा और हम सब के पास आता है। वह यह है कि लोग कहते हैं कि बिना झूठ बोले काम होता ही नहीं, या दिन ही नहीं बीतता, या फला काम के लिए हमें झूठ बोलना ज़रूरी है। लेकिन क्या इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को बताएंगे कि क्या बिना झूठ बोले भी हमें सफलता प्राप्त हो सकती है?
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी, आपने अपने दर्शकों के प्रश्नों को अच्छी तरह से यहाँ पर पूछा है और प्रश्न आज के समय से संबंधित हैं। क्या आज के समय में जो ज़्यादातर कहा जाता है कि झूठ बोले बिना काम नहीं चलता, तो क्या इससे कोई लाभ होगा या नहीं भी होगा, या हमारे जितने काम हैं वो उससे कामयाबी मिलेगी कि नहीं मिलेगी? सामान्य तौर पर ये बात अधिकतर देखी जाती है, लेकिन जब हम लोग इस बात को देखते हैं तो ढाई हज़ार साल पहले तथागत गौतम बुद्ध ने त्रिशरण पंचशील की जब शिक्षा दी और कहा कि जब हम अपने जीवन को सुखमय बनाना चाहते हैं, अच्छा बनाना चाहते हैं और शांति से जीवन यापन करना चाहते हैं, तो हमें आ, कम से कम गृहस्थों को, उपासक उपासिकाओं को ये पांच पंचशील का नियम का आचरण करना होगा। तो उसमें हम देखते हैं तो आपने देखा कि जो चौथा सील है जिसे हम मुशावादा वेरमनी कहते हैं, अर्थात मैं किसी भी प्रकार का झूठ नहीं बोलूँगा, असत्य वचन नहीं कहूँगा। लेकिन आमतौर पर ये चीज़ें जब देखी जाती है कि बिना झूठ बोले काम नहीं चलता है, लेकिन आपने देखा होगा कि यदि हम झूठ बोलकर काम अपना बना भी लेते हैं, लेकिन उस सच्चाई को जानने के लिए थोड़ा वक्त तो लग सकेगा, लेकिन जब वो सच्चाई बाहर आ गई, आ जाएगी, तो आपने देखा होगा कि हमने जो भी काम किया था वो सब एक मिनट में ध्वस्त हो जाता है। अक्सर आप देखते ही होंगे, कामयाबी को प्राप्त करना, टेम्पररी कामयाबी को प्राप्त करना और स्थायी जीवन को हमेशा के लिए जीवित रख देना, यह दोनों ही बातें बड़ी अलग अलग देखी जाती है। अर्थात हम झूठ बोलकर कुछ समय के लिए तो हम कुछ प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन वो कोई टिकाऊ नहीं होता, वो कोई स्थायी नहीं होता। तथागत गौतम बुद्ध कहते हैं कि हमें सत्य वचन कहना चाहिए। तो मैं इसमें एक दो उदाहरण बताना चाहूँगा कि किस जगह हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। ज़रूरी नहीं कि उसे झूठ से संतुष्ट किया जाए, ज़रूरी नहीं कि उसे चुगली करके उन चीज़ों को किया जाए, इसकी कोई संभावना या नहीं भी होना चाहिए। तो जब एक बार तथागत गौतम बुद्ध के पास किस्सा आती है और किस्सा गौतमी का एक बेटा होता है और उसकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन किस्सा को नहीं लगता कि उसके बेटे की मृत्यु हुई है और इसीलिए वह अपने बेटे को जीवित करने की तलाश में वो यहाँ वहाँ जाती है। वो श्रावस्ती में, श्रावस्ती की रहने वाली थी और वो यहाँ वहाँ जाती है और उसको लगता है कि मेरे बेटे को कोई जीवित कर देगा, लेकिन उसे कोई भी व्यक्ति जीवित होने का कोई उपाय नहीं बताते। जब वो बहुत परेशान हो जाती है, ऐसे समय में उसे लोग कहते कि नहीं, अनाथ पिंडक जेतवे जेतवना राम विहार जो श्रावस्ती में है वहाँ पर आप जाइए और तथागत के शरण में जाइए, वो कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई उपाय बता कर देंगे। तो ये देखा गया था कि वो जब ऐसी बात सुनी, उसको बड़ा संभावना उसके मन में आई कि मेरा बेटा अब जीवित हो सकता है। तो वह तथागत के पास जाती है। तथागत के पास जाने के बाद में उनसे याचना करती है, उनको अभिवादन करती है और कहती है कि मेरे बेटे को आप जिंदा कर देंगे। तो तथागत कहते हैं कि हाँ ज़रूर, मैं आपके बेटे को जिंदा कर दूंगा, एक शर्त का पालन करना पड़ेगा। वो शर्त थी कि आपको ऐसे घर से सरसों का दाना लाना होगा जहाँ पर किसी भी व्यक्ति की मृत्यु ना हुई हो। वह बड़ा प्रसन्न हो जाती कि हाँ, मुझे किसी ने तो भी कहा है कि मैं आपके बेटे को जीवित कर दूंगा, और शर्त भी रख दी है कि सरसों का दाना लाना होगा जहाँ किसी की मृत्यु ना हुई हो। तो तथागत गौतम बुद्ध की इस कही हुई बातों को वह मानती है और श्रावस्ती में ऐसे घर में जाती है जहाँ पर उसको दाना मिल सकता है सरसों का। और वो जाने के बाद में देखती कि वह किसी घर में गई और पूछा कि मुझे सरसों का दाना दे देंगे, तो वो तैयार हो जाते हैं।
और तैयार होने के बाद में हम देखते हैं कि उनसे वो देते समय पूछती है कि आपके घर में किसी की मृत्यु तो नहीं हुई है? तो कहते कि हाँ ज़रूर हुई है। तो उसके बाद में वो दाना लेने से इनकार कर देती है। ऐसे करते करते वह श्रावस्ती के पहले घर से अंतिम घर तक चले जाती है। दाना मांगने की उम्मीद उसके पास थी, उसके बच्चे का जीवित होना अब संभव था, ऐसा उसे महसूस हो रहा था। लेकिन वह एक घर से बहुत सारे घर घूमने के बाद उसे पता चला कि हर घर में किसी न किसी की मृत्यु हुई है। तो वह अंतिम में समझ जाती कि नहीं, ये तो सत्य ही है, ऐसा सबके साथ होता है। तो वह अंतिम में कहती है मेरे बेटे का अंतिम संस्कार करना है, और वह पूरी तरह से जिस अज्ञान में फंसी हुई थी उससे पूरी तरह से छोड़ देती है और उसे बोध प्राप्त हो जाता है। तो तथागत गौतम बुद्ध उन्हें समझाना चाहते हैं कि सत्य वचन जो होता है वो हमारे जीवन को अच्छा बनाता है, क्योंकि असत्य तो एक पाप का भागी बन जाता है, लेकिन सत्य जो है वो कुशल कर्म करने की प्रेरणा देता रहता है। इसलिए सत्य ही विजय होता है, सत्य ही हमेशा कामयाबी को प्राप्त करते रहता है। इसलिए दर्शकों, आप सब लोगों को यह जानकर जो किंवदंतियाँ या समाज में प्रचलित जो मान्यताएं हैं उसमें नहीं, बल्कि अपने स्वयं के कर्मों पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि स्वयं का कर्म स्वयं का व्यक्तित्व का निर्माण करता है, स्वयं को अच्छा बनाता है। इसलिए यह अत्यंत ज़रूरी है कि हम इसको ठीक से समझने की कोशिश करें। इसलिए मैंने आपके पूछे जाने पर मैंने इसको बताने की कोशिश की, लेकिन जितना ज़्यादा हम ये सील पुष्ट करते चले जाएंगे उतनी हमारी खुद की ताकत भी बढ़ते चले जाएगी। इसलिए इन चीज़ों को अपनाना अत्यंत ज़रूरी है। आपने इस प्रश्न को पूछा, मैंने आपको संतुष्ट करने की कोशिश की। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
भंते जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे दर्शकों की जिज्ञासा शांत करने के लिए। लेकिन अब हम अपने मुख्य विषय पर आते हैं। आज का मुख्य विषय है पंचशील के पंचमशील मादक पदार्थों से दूर रहने की। कृपया इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी। आज हम लोग इस धम्मदीप कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे विस्तार से पंचशील के अंतिम और पांचवें शील की, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसे पाली में कहा जाता है सूरा मेरे मज्ज पमाद ठाना वेरमणि शिक्षा पदंग समाधियामी। अर्थात मैं किसी भी प्रकार के मादक पदार्थ का सेवन नहीं ग्रहण करूंगा, ऐसी शिक्षा ग्रहण करता हूं। और आज के समय में आपने देखा होगा और प्राचीन समय में भी इस तरह की बड़ी मान्यताएं थी कि लोग शराब पीना ज़्यादातर अच्छा मानते थे।
और जब तथागत गौतम बुद्ध ने देखा कि सामाजिक जीवन पद्धतियों में शराब पीना आम बात लोग समझते हैं और उससे अच्छा मानते हैं, लेकिन तथागत ने इस बातों के लिए पूरी तरह से मना किया कि नहीं, शराब मनुष्य के लिए हानिकारक है, उसे हमें बिल्कुल भी ग्रहण नहीं करनी चाहिए, जिसे हम मादक पदार्थ कहते हैं। और मादक पदार्थ स्वाभाविक तौर पर देखा जाए तो मादक पदार्थ भी स्वयं स्वाभाविक तौर पर यह कहीं ना कहीं यह निश्चित तौर पर यह कहा जा सकेगा कि यह हानिकारक है। तो मादक पदार्थ में आपने देखते हैं तो शराब, कच्ची पक्की शराब आती है, सिगरेट आती है, अफीम, गांजा, चरस, भांग इत्यादि चीज़ें आती है और ये सब हानिकारक है। इसलिए आप देखेंगे कि जब इनका कोई नशा करता है या इसका कोई सेवन करता है तो उन उस व्यक्ति के बारे में जब हम देखेंगे तो आप देखेंगे अलग अलग प्रकार की जो स्थितियां हैं वो स्थितियां निर्माण हो जाती है। और इसीलिए तथागत ने इस पर विशेष तौर पर समझाने की कोशिश की कि ये हानिकारक है। वो इसलिए हानिकारक है क्योंकि जब कोई व्यक्ति सेवन करता है तो उसे उस आदमी को असंतुलित बना देता है और जब वो असंतुलित बनता है तो आप देखेंगे कि उसके कार्य करने की जो पद्धति है या काम करने का तरीका है उस समय की स्थिति का, तो आपने देखा बहुत अंतर पाया जाता है। एक तो वह होश में नहीं रहते, वो जो भी कहते हैं वह नशे में कहते हैं और इसीलिए आपने देखा होगा कि उनका कोई ज़्यादा सम्मान करते भी नज़र नहीं आते। तो शराब के सेवन से कुछ महत्वपूर्ण हानियाँ होती हैं जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये हानि होती है। एक तो सबसे पहले उस व्यक्ति की पैसों की हानि हो जाती है, उसके समय की बर्बादी होती है, उसका स्वास्थ्य पे बुरा प्रभाव होता है। लोग नशीले पदार्थ सेवन करने वाले लोगों की इज्जत नहीं करते, उनसे कोई प्रेम नहीं करते, उस व्यक्ति से घर के लोग भी प्रेम नहीं करते और उस पर कोई विश्वास नहीं करता। और वो चाहे कितना भी सत्य कह दे लेकिन वो सब असत्य साबित होता है। इसके बाद में आप देखेंगे भविष्य में किसी न किसी बड़ी बीमारी की संभावना देखी जा सकती है। और इसीलिए तथागत ने उस समय इस बातों को ज़्यादातर कहने की कोशिश की कि यह एक ऐसा समय है जिसकी वजह से आप अपने जीवन काल में काफ़ी दुख भोग सकते हैं।
दुख आपको हो सकता है और दुख की वजह से आप अनेक प्रकार की चीज़ों को जन्म दे सकते हैं, क्योंकि वो दुख सभी चीज़ों का एक प्रकार का बड़ा एक रूप है। और इसे तथागत ने उस समय इस तरह की चीज़ों को करने से मना किया। और इसलिए आप देखेंगे उदाहरण के तौर पर आज भी बहुत सारे लोग अपना आजीविका चलाते हैं। कुछ लोग ज़्यादा पैसे कमाते हैं, कुछ लोग कम पैसे कमाते हैं और सबका अलग अलग आजीविका है। लेकिन जब आप एक रिक्शे वाले को देखेंगे और वो नशा पत्ती करता है, मादक पदार्थ का सेवन करता है, तो आपने देखा कि वह व्यक्ति जितना पैसे कमाता है उससे वह ज़्यादा से ज़्यादा पैसे शराब में चला जाता है और समस्या आने पर उसके पास कुछ भी नहीं बचता। तो यह एक प्रकार की ऐसी स्थिति निर्माण कर देता है जिससे हम अपने घर को भी चलाना संभव नहीं समझते, अर्थात घर की स्थिति पूरी तरह से दयनीय बन जाती है, स्थिति पूरी तरह से बिगड़ जाती है और वह स्वाभाविक तौर पर देखा जा सकता है कि वह व्यक्ति ठीक तरह से अपने जीवन को काम नहीं कर पाएगा। ये चीज़ें ज़्यादातर हम समझते रहते हैं और इसलिए हम इस बात को समझे कि तथागत गौतम बुद्ध ने ढाई हज़ार साल पहले उस समय की सामाजिक कुरीतियों को देखते हुए, सामाजिक स्थितियों को देखते हुए, लोगों के व्यवहार को देखते हुए उन चीज़ों को बताने की कोशिश की और कहा इस पर पूरी तरह से रोक लगनी चाहिए। यदि रोक लगती है तो हम समझ सकते हैं कि परिवार में सुख उत्पन्न होगा, अच्छी चीज़ें निर्माण होगी। अर्थात जब हम इसको नहीं करते हैं, पूरी तरह से ऐसी शिक्षा ग्रहण करते हैं कि मैं इसको बिल्कुल भी नहीं ग्रहण करूंगा, तो आप देखिए कि फ़ायदे कैसे होते हैं। फ़ायदा एक तो हमारे सबसे महत्वपूर्ण है कि जीवन में संतुलन संतुलन बना रहता है। दूसरा कि हमें पैसे जो हमारे बर्बाद होते हैं वो पैसे की सेविंग होना शुरू हो जाता है, अर्थात पैसे बच जाते हैं। फिर आप देखेंगे हमारे ऊपर में कोई भी विश्वास कर सकता है। हम जो अपना खुद का संतुलन खो देते हैं, भविष्य में समस्या उत्पन्न करते हैं रोगों के रूप में, तो रोगों पर भी हम कहीं ना कहीं रोकथाम कर सकते हैं और घर परिवार को भी ठीक तरह से संचालित कर सकते हैं। इसका ये सबसे प्रमुख फायदा आज के समय में हमें होने की पूरी पूरी संभावना देखी जा सकती है। आपने देखा होगा आज भी जो लोग हैं बड़े बड़े सम्मेलनों के माध्यम से, बड़े बड़े आयोजनों के माध्यम से, उसे सार्वजनिक रूप से आप देखेंगे तो वहाँ पर शराब की छूट दी जाती है। आप देखेंगे कि ऐसा करना बुद्ध को लगता था कि ये बहुत हानिकारक है। इसलिए हानिकारक है कि यदि कोई शराब की वजह से जिस किसी की यदि मृत्यु हो जाती है तो उसके घर के लोग कितना सफ़र करते हैं, कितना दुख दर्द से वह जूझते रहते हैं। पत्नी विधवा हो जाती है और यदि पत्नी पीती होगी तो पति को संकट हो जाता है, और यदि किसी के घर में व्यक्ति की मृत्यु हो गई शराब की वजह से तो उसके बच्चे अनाथ हो जाते हैं। ये कितनी बड़ी दुर्दशा है। यानी हम जिन चीज़ों को करते हैं वह स्वाभाविक तौर पर हानिकारक है, लेकिन उस हानिकारक चीज़ों को हम ग्रहण करते रहते हैं, तथागत ने कहा नहीं हे मनुष्यों, आप धार्मिक बन जाओ, और धार्मिक बनने के लिए कुछ ज़्यादा चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने कहा कि नशीले पदार्थों को पीने से या उसका सेवन करने पर रोक लगाइए, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और जब आप इसको सेवन से रोक लगा लेते हैं तो आपके कई प्रकार के फायदे हो जाते हैं। आप व्यवहार कुशल बन जाते हो, आप अने, अनेक अनेक प्रकार की जो घटनाएं घटी होती हैं उससे भी आप बच सकते हैं। आपने देखा होगा कई बार कि ऐसे लोगों को जल्दी से पुलिस भी पकड़ लेती है, क्योंकि उनकी प्रवृत्तियां ही उन्हें कमज़ोर बना देती है, उनकी आदत ही उन्हें कमज़ोर बना देती है। और इसलिए हमें इस तरह के चीज़ों को पूरी तरह से अभ्यास में लाना चाहिए कि मैं बिल्कुल भी नहीं करूँगा। और इसलिए उपासक उपासिकाएं पंचशील में पांच बातें अच्छी तरह से ग्रहण करते हैं, वो शराब का सेवन नहीं ग्रहण करते, क्योंकि वो जानते हैं कि ये मेरे जीवन के लिए हानिकारक है, वो जानते हैं कि ये समस्या उत्पन्न करेगी, वो जानते हैं कि मनुष्य के दिमाग का असंतुलित असंतुलन बन जाता है, और इसलिए वह पूरी तरह से इस पर रोक लगा देते हैं। और इसलिए ऐसे प्रसंगों पर ऐसे व्यवहार करते समय, ऐसे जीवन को जीते समय में हमें ये मूलभूत बातें अपनाना अत्यंत जरूरी है। आप देखेंगे चाहे वो गांव हो या शहर हो, चाहे कस्बा हो, सब जगह लोग इस तरह का व्यवहार करते हुए दिखाई देते हैं। चाहे आपने देखा जन्मदिन मनाया जा रहा हो, लोग सेवन करते हैं, नामकरण संस्कार आयोजित किया जाता है तब लोग इस तरह का सेवन करते हैं। यदि घर में विवाह आयोजन किया गया है, विवाह समारोह आयोजित किया गया है, तब भी लोग करते हैं, या सगाई का कार्यक्रम हो तब भी लोग करते हैं, या फिर मृत्यु हो जाती है तब भी लोग इस तरह का काम करते हैं। तो ये जो व्यक्ति के जीवन में ये संस्कार की जगह असंस्कार निर्माण हो रहा है, अच्छे विचारों की जगह बुरे विचार निर्माण हो रहे हैं, तो ये समाज में कुरीतियों को जन्म देते हैं, अच्छाई की जगह बुराइयों को जन्म देते हैं, और इससे अनेक प्रकार की हानियां होते हुए हमें देखने के लिए मिलती रहती है। इसलिए चाहे छोटा आयोजन हो या बड़ा आयोजन हो, घर हो या मोहल्ला हो, घर हो या समाज हो, समाज हो या देश हो, कहीं पर भी हम जब जानते हैं कि हानिकारक है, ऐसी चीज़ों को पूरी तरह से हमें नष्ट कर देना चाहिए, उसका सेवन पूरी तरह से समाप्त करना चाहिए। अपने घरों में अपने बच्चों को ठीक तरह से संस्कार देना चाहिए। पांच बातें भी कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में करता है, उसमें से ये पांचवी बातें पंचशील की कि मैं किसी भी प्रकार के ऐसे पदार्थ जो मुझे भी प्रभावित करते हैं, मेरे परिवार को प्रभावित करते हैं और हानियाँ पहुंचाते हैं, ऐसी चीज़ों को मैं बिल्कुल भी नहीं करूँगा।
ये वास्तविक प्रतिज्ञा हमें स्वाभाविक तौर पे लेनी चाहिए और वो एक दिन नहीं बल्कि मैं हर दिन को या हर दिन के जीवन में मैं प्रतिज्ञा ग्रहण कर रहा हूँ। इसलिए ऐसी चीज़ों को पूरी तरह से मना कर देना। तो देखा गया कि तथागत गौतम बुद्ध के पास उस काल में और वर्तमान में भी बहुत सारे ऐसे ग्रस्त हैं जिनकी बहुत बुरी आदतें हो जाती है, शराब के बिना उनका जीना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसा व्यक्ति जब तथागत के पास आया, संघ के पास आया, अभी भी संघ के पास आते रहते हैं और कहते कि मेरे द्वारा ये गलतियां हुई है, अब मैं सुधार करना चाहता हूँ। तो कुछ उपासक के तौर पर वो शिष्य बनते हैं और कुछ भिक्खु के तौर पर शिष्य बन जाते हैं। उन्होंने कहा कि हमने जो कुछ भी किया अपने जीवन काल में, उससे तो हानियाँ उत्पन्न हुई हैं, लाभ तो इससे कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। इसलिए यह एक अत्यंत और महत्वपूर्ण बात है कि हम इसे जीवन में अपनाने की कोशिश करें। तो जब हम नशीले पदार्थ का सेवन नहीं करते तो मन भी ठीक तरह से हर काम में लगते रहता है, उसको साहस मिलते रहता है, मन प्यूरिफाई होते रहता है, क्योंकि सील से ही समाधि लगती है। यदि सील नहीं तो समाधि का लगना काफ़ी मुश्किल है, उसकी संभावना ही नहीं देखी जा सकेगी। और इसलिए यह अत्यंत और महत्वपूर्ण बात है कि हम इसको कैसे अपने जीवन काल में अंगीकार करें, उसको कैसे हम जीवन काल में उतारें, उसे कैसे हम जीवन काल में ग्रहण करें, उसे लेना अत्यंत और महत्वपूर्ण बात है जिसको हम समझ सकते हैं, जान सकते हैं, व्यवहार में उसे उतार सकते हैं। और ये कोई साधारण जीवन पद्धति नहीं है, यह एक महत्वपूर्ण जीवन पद्धति है जिसको हम जीवन काल में अपनाते रहे, उतारते रहे, उसको अभ्यास में लाते रहे। और इसीलिए बहुत बार ये बात कही जाती है कि जीवन तभी सज्जन होता है, जीवन तभी अनुकरणीय होता है, जीवन तभी प्रतिभाशाली होता है, जीवन तभी वह लोगों पर प्रभाव डालता है जब वह खुद भी आचरण करता है। बिना आचरण किए हुए कभी भी दूसरों पे प्रभाव नहीं डाल सकता। इसलिए एक शराबी कोई व्यक्ति है, वो दूसरों को बताए कि नहीं शराब नहीं पीनी चाहिए, तो कोई बिलीव नहीं करेगा और न उस पर कोई विश्वास करेगा। इसलिए स्वयं को ही ठीक होने के लिए तथागत गौतम बुद्ध ज़्यादा बताते हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि अपनी शरण में जाना मतलब पंचशील ग्रहण करना, जिससे पंचशील ग्रहण करके हम अपने खुद के अंदर का उस प्रतिभा को बाहर निकाल सकते हैं, वो ऊर्जा को बाहर निकाल सकते हैं, वो प्रकाश को बाहर निकाल सकते हैं, जिससे सारा अंधकार दूर हो सकता है। इसलिए यह व्यक्ति के स्वभाव के लिए नशे वाली चीज़ों को हमें धीरे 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 दूर करना चाहिए। नशा एक आदत है, और ये आदत इंसान को अंदर से कमज़ोर बनाती है। मैं बहुत बार उदाहरण देते रहता हूँ। उदाहरण ये है कि जिस तरह से किसी चीज़ में दीमक लग जाए तो दीमक के लग जाने के बाद वह अंदर से खोखला होते चले जाता है और वो बाहर से तो ठीक है लेकिन अंदर से खोखला होते चले जाता है। उसी तरह से जब हम लोग अपने जीवन काल में इन सब पदार्थों को ग्रहण करते हैं, नशीले चीज़ों को ग्रहण करते हैं, तो बाहर से ठीक है लेकिन अंदर से भीतर से कमज़ोर है, खोखला है। इसलिए बुद्ध कहते हैं कि इसका शारीरिक प्रभाव भी होते हुए नजर आता है। दुर्बलता आने की संभावना है नशा पत्ती से। कई लोग बहुत बड़े आदी हो जाते हैं तो दुर्बल होना शुरू हो जाता है, उनके अंदर में उनके लंग्स, उनके फेफड़े, उनके लीवर पूरी तरह से कमज़ोर हो जाते हैं। यानी मन तो कमज़ोर हो रहा है, बुद्धि भी कमज़ोर हो रही है, लेकिन शारीरिक क्षमताएं भी मनुष्य की कम होते चले जाती है। और इसलिए बुद्ध ने ठीक तरह से जीवन को यापन करने के लिए इसकी कंडीशन रख दी कि हमें इस तरह की चीज़ों को नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये तो हानिकारक है। और क्या कोई हानिकारक पदार्थ हम अपने जीवन काल में ग्रहण कर पाएंगे? तो उन्होंने कहा नहीं, बिल्कुल भी हानिकारक पदार्थों को ग्रहण ना किया जाए, कि हानिकारक पदार्थ तो हानि ही पहुंचाने वाला है, लेकिन लाभकारी पदार्थ तो मनुष्य को लाभकारी चीज़ें प्रदान करता है। इसलिए कई बार मैं कहता हूँ कि जब आप वर्तमान में देखेंगे तो शराब की दुकान में आपको बड़ी लंबी लाइन दिखाई देगी, ज़्यादा संख्या में लोग दिखाई देंगे, लेकिन वही जो दूध शरीर के लिए हानिकारक है उसमें आपको थोड़ी बहुत संख्या दिखाई दे सकती है, ज़्यादा लंबी कतार नहीं दिखाई देगी। तो ये फ़र्क है अच्छी चीज़ों को ग्रहण करना और बुरी चीज़ों को वह त्याग देना। और बुरी चीज़ों को लोग बड़े पैमाने पर अपनाते हैं, अच्छी चीज़ों को वह दूर करते रहते हैं, क्योंकि अच्छाई से तो अच्छाई जन्म लेती है और बुराई से तो बुराई ही जन्म लेती है। इसलिए जितना हो सके तो अच्छाइयों को ग्रहण करो, अच्छाई को ग्रहण करके एक इंसान का जीवन जियो। इंसान ही है जो इंसानियत को जन्म देता है और इंसानियत सबके लिए वह बड़ी ही लाभकारी होती है, अत्यंत मधुर होती है, अच्छी होती है, सुंदर होती है और लोगों में प्रिय भी होती है। इसलिए इस गुणों को जितना हम अंदर से बना पाए, व्यवहार करें कि नहीं अपने जीवन काल में मैं संयम बरतूंगा, इच्छा आकांक्षाएं तो बढ़ेगी लेकिन मैं हर चीज़ पर संयम रखता हूँ, तो संयम रखने के कारण मैं दुखों को दूर कर सकता हूँ। संयम किस चीज़ का? कि आपने देखा हो कि जब हम अच्छी चीज़ें ग्रहण करते हैं तो तो लाभकारी है, लेकिन बेकार की चीज़ों को भी हम ये समझने लगते कि ये भी मेरे लिए लाभकारी है, ये अच्छी है, तो वह हमारा अज्ञान है। और अज्ञान की वजह से मनुष्य अनेक प्रकार की गलती करते चले जाता है और जब वो गलती करता है तो उसका अज्ञान उस पर हावी होता है।
उस पर वो एकाग्रता नहीं लाता। और अज्ञान जब हावी होता है तो मनुष्य के द्वारा कई प्रकार की ऐसी चीज़ें उत्पन्न होती रहती है, और जब उत्पन्न होती है तो उसे खुद को पछतावा होता है, खुद के सामने अनेक प्रकार की घटनाएं होते रहती हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि कुछ नियम बनाए गए हैं आज के समय में भी कि यदि कोई ड्राइवर है, कोई गाड़ी चला रहा है तो पी के ना चलाए, कोई बस ड्राइवर है तो कहा जाता है कि बस पी के ना चलाए, या कोई भी चीज़ें करता हो वो पी के ना करे, क्योंकि पी के करना तो हानिकारक है, वो अपने साथ साथ दूसरों को भी हानि पहुंचा सकते हैं। इसलिए तथागत ने ढाई हज़ार साल पहले इसकी नींव रखी और लोगों को देखा कि ये सबसे बड़ा दुख उत्पन्न कर रहे हैं। जो बड़े पैमाने पर आपने देखा मेला लगाए जाते थे, ऐसा उत्सव आयोजन किया जाता था जहां बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा होते थे और वहां पर लोगों को शराब पिलाई जाती थी। तो तथागत ने कहा कि नहीं, यह काफ़ी गलत है और काफ़ी गलत होकर हमें इस तरह की चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे हानि उत्पन्न होती है, इससे अनेक प्रकार की चीज़ें उत्पन्न हो जाती है। इसलिए मैं ऐसी चीज़ों को मैं करने की कभी भी सलाह नहीं देता। तो आपने देखा होगा ये बात कही जाती है, खुद भी सेवन न करे और दूसरों को सेवन करने के लिए प्रेरित न करे, क्योंकि जब हम खुद भी सेवन करेंगे, दूसरों को सेवन करने के लिए प्रेरित करते रहेंगे, तो दोनों ही दुखदाई है। कई बार ऐसा होता है कि लोग खुद तो उसका सेवन नहीं करते, लेकिन दूसरों को सेवन करने के लिए प्रेरित करते रहते हैं। तो वह कि मैं तो ठीक रहूं लेकिन दूसरे ठीक ना रह सके, इसलिए समाज के अंदर में इस तरह की हरकतें भी करते हुए देखने के लिए मिलते रहता है। लेकिन ये जानना कि नहीं, दूसरे मुझे ठगेंगे लेकिन मैं नहीं ठगूंगा, दूसरे मुझे नशा के लिए आदत लगाएंगे लेकिन मैं नहीं लगाऊंगा, और दूसरे मुझे ऐसे माया जाल में फंसाएंगे लेकिन मैं फंसूंगा नहीं। जब हम इस तरह की चीज़ों को बार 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 करते हुए नजर आते हैं, उसको समझते हैं कि हानिकारक है, तो उसे बदल देना चाहिए। बदलना ही उसके जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ताकि उससे वो बच सकता है। लेकिन इससे समझे कि ये नशा कितनी बुरी बातें हैं, हानिकारक बातें हैं, और उसे हम अपने जीवन काल में समझने की कोशिश करें। इसलिए तथागत गौतम बुद्ध का यह पंचशील का सिद्धांत, जो पांचवा सील है, जिसे हम शराब, कच्ची पक्की शराब या जिसे मादक पदार्थ का सेवन करने से मैं विरत रहूँगा, यह आज का हमारा धम्मदीप कार्यक्रम में यह सबसे महत्वपूर्ण सील था, जिस पर मैंने आप लोगों को विस्तार से बताने की कोशिश की। इसका हम ठीक तरह से आचरण करें, इसका पालन करें, आप लोगों से यही उम्मीद की जाती है। आप सब लोगों के लिए मैं मंगल कामना करता हूँ, आप सुखी बने, दीर्घायु हो। ऐसी बात कहते हुए यही पर रुकता हूँ। भवतु शुभ मंगलम। नमो बुद्धाय।
बहुत बहुत धन्यवाद भंते जी, आपने हमारे दर्शकों को इसके बारे में बहुत ही अच्छी तरह से बहुत ही प्रमुख जानकारी दी। साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में बस इतना ही।
अब समय हो चुका है आज के प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उससे पहले आपको बताते चलें कि आपके मन में जो भी प्रश्न हो या जिज्ञासाएं हों वह आप इस प्रोग्राम में पूछ सकते हैं। और प्रश्न पूछने के लिए आप व्हाट्सएप नंबर nine six three nine zero one zero one zero nine पर आप प्रश्न पूछ सकते हैं, या हमारी ईमेल आईडी जो नीचे दी हुई है उस पर भी आप अपना प्रश्न भेज सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप अपनी जिज्ञासाओं को दबाएंगे नहीं और हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन अपनी जिज्ञासाओं को शांत करेंगे। तब तक मैं आरपी सिंह भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।